ये चावल वो मैंने पानी सुखा के इसको दम पे रख दिया था अभी मैं इसको डिश आउट करूंगे इसमें ये डार्क यलो है ये थोड़ी से लाइट यलो है ये उससे लाइट यलो ही इसमें तीन कदर आते हैं आप जरूर बनाएगा और मेरे जाइका केपी केप को चैनल को सबस्क्राइब करो और मेरे फेसबुक पेड़ मेरे पेज को लाइक करें जरूर अपनी दौाओं में याज रखें आज मैं एशिन स्टाइल अरेबियन राइस बना रही हूँ अपना एशिन टच दे रही हूँ उसको इसके लिए में जिनचीजों की जरूरत है यह दो टेबल स्पून बटर है मकर है अंसॉल्टेड है इसमें मैं एक टेबल स्पून यह मैंने आयल इसमें एक टेबल स्पून डाल दिया है यह जरम हो रहा है और इसमें मैं यह एक मीडियम साइज प्याज थी वह मैंने काटके इसमें यह डाल दिया है इसको मैं बनाओंगी निए इसको सोटे करूंगी इसके अब इसके साथ ये आदा किलो बॉन वाला चिकन है और ये मैंने चावल वाइल किये हैं आजे थोड़ी से यलो किये हैं आजे हलकी से एक पिंच हल्दी डाल के वाइल किये ता लग से और आजे जो है ना वाइल है तुमको मैंने से मिंक्स कर लिया है कि को मैंने ऑब आज से और दोनों को मिंक्स कर लिया है एक हल्चि इसमेर्च में चुटकी हल्दी डाली olması मैंने एक हिस्हे में है त्वाइल किया थै ये ये थीन हरी हरी मिरचे है ये छोटी शिम्ला मिर्च जे ब्लीiksi है और ये तेज पत्ते हैं, एक बड़ा पत्ता मैंने तोल लिया है, और ये एक जर्मन मिर्चे है लाल, ये मैं काटके इसमें डालूँगी, अब ये प्यास फुरसा अलकर सोते हो गया है, इसमें मैं ये सब चीजें डाल दूँगी ताकि इसका लेवर इसमें आज है, अब इसके साथ ही में ये चिकन डाल दो दो, अब ये मैं डाल दे ओ, ये जर्मन लाल मिर्चे, इसमें मैंने ये लाल मिर्च डाल दिये है, ये जो जर्मन मिर्च छी ना ये, ये मैंने तीन-चार टुकड़े करके इसमें डाल दी है, अब इसमें मैं नमक, हस्बजाय का थोड़ा सा डालेंगे, फिर बार में चक के डालेंगे, और ये एक साशा है, ये खनी वाला, कि अब वाल दिया है, अब जर्मन के पानी डाल दिया है, ताकि मिर्च ना प्रवाइच पता है, और ये जो जो ब्रवाइच जो भी डाली है, इसके अच्छा अच्छा फ्लेवर आ जाए इसमें, इसको मैं ठाक लूँँगी, जब ये मैं ये अच्छी तरह से, ये पिर इस तरह दो चावल डालूँ जो इसके बाद से मैं आपको दिखाऊँ अभी बूरी गल गई है यह सब चीजें इसमें पड़ी ली है इसी तरह से रहने जी हैं यह मैंने इसमें डेट कप तकरीबन हां डेट कप यफनी है इसकी तो यह मैंने निकाल लिये और मुर्गी अंदर अब यह चावल जो है न मैं पतीली में डाल के मिक्स कर रही है इसमें भी नमक पूरा है उसमें भी नमक पूरा है अभी मैंने इसको चावल को पतीली में डाल के उसको मैंने अच्छी तरह मिक्स कर लिया है नमक बिल्कुल पूरा है क्योंकि चावल में अलग नमक था और च तरफनी डाल के एक तरफ मैंने डाली है अब इसको मैं दम दे रही हूँ एक जोश आएगा इसको अच्छी स्टीम जमा हो जाएगी तो फिर मैं चूला बिलकुल हलका कर दूंगे फिलाल मैंने तेज किया वावल वो मैंने पानी सुखा के इसको दम पे रख दिया था अभी मै को मैं इसको डिश आ नहीं है मैंने तो डिशाउट कर लिया है इसमें ये बाप है ये थूदक य्जोर है ये थोड़ सिलाइक नोई यह य और ये उस से लाइप यद्व ही इसमें तीन कडर आते हैं आप जरूर बनाएगा और मेरे जायका केपी केप को चैनल को सब्सक्राइब करो और मेरे फेस्बूप पेज को लाइक करें जरूर अपनी दौाओं में याद रखें अलाफेज अलाफेज बहुत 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 शुक्या